Hey guys welcome back to my channel. तो गाइज आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि tombow mono zero eraser हमारी ड्राइंग्स के लिए क्यों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बेसिकली Graphite और Charcoal Artist के लिए। आपको पता होगा मैं ज़्यादातर वर्क Graphite में करता हूँ, तो मेरे तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो इस वीडियो में बताऊंगा मैं किस तरह से, because ये वर्ल्ड का बेस्ट फाइन Eraser है। इसके अंदर 2.3 mm की रिफिल डलती है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, कुछ इस तरह की बिल्कुल पतली सी रिफिल होती है। सो किस तरह से ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे Graphite और चारकोल वर्क्स में, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलो देखते हैं। तो आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, मैंने ये वाली ड्राइंग बनाई थी जो कि बिल्कुल भी मैंने इसमें Erasers का यूज़ नहीं किया है, ओनली मैंने चारकोल से ब्लेंड किया है। ये पूरी डॉग वाली ड्राइंग है, इसमें आपको कहीं भी हाईलाइट्स नहीं दिख रहे होंगे, कहीं भी आपको वाइट हेयर्स नहीं दिख रहे होंगे जो कि फर होते हैं एनिमल्स के। तो इसमें यूज़ करूँगा मैं अब tombow mono eraser और आपको डिफरेंस दिखाऊंगा कि tombow mono eraser use करने के बाद क्या डिफरेंस रहता है, किस तरह से हम एनिमल्स के फर काफ़ी अच्छे से मैं ड्रॉ कर पाता हूँ। और गाइस काफ़ी लोगों को ये लगता है कि चारकोल के ऊपर हम Eraser का यूज़ नहीं कर सकते, चारकोल काफ़ी डार्क होती है, वो इरेज नहीं हो पाती है। बट जो ये वाली ड्राइंग है इसमें मैंने कंप्लीट चारकोल का ही यूज़ किया है, सॉफ्ट charcoal pencil का, और फिर ब्लेंड किया है। तो इसके ऊपर से मैं काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकता हूँ। बस आपने charcoal pencil को बिल्कुल प्रेशर का अप्लाई करके यूज़ नहीं करना है, पहले आपकी शेडिंग अच्छी होनी चाहिए अगर आपको Eraser का यूज़ करना है तो। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अब मैं कितनी अच्छे से फाइन लाइन ऑप्ट कर पा रहा हूँ, काफ़ी अच्छे से चारकोल भी इरेज हो पा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि चारकोल अच्छे से इरेज नहीं हो पाता है, बस आप एक बार Eraser को यूज़ करने से पहले आप आगे से कट कर सकते हैं कुछ इस तरह से, क्योंकि यूज़ करते करते Eraser के आगे Graphite या चारकोल जम जाता है, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी डार्क डार्क हो गया, तो अच्छे से इरेज नहीं कर पाएगा। तो हल्का सा आप कट कर लो इस तरह से, ताकि आप काफ़ी अच्छे से फाइन लाइन ऑप्ट कर सको। बट ज़्यादा भी कट मत करना, इससे आपका Eraser भी ज़्यादा वेस्ट होगा। हल्का हल्का कट करना, जब ज़रूरत हो तभी करना। और फिर उसके बाद आपने बस जहाँ पे आपने हाईलाइट्स करनी है अपने फोटोग्राफ को अच्छे से ऑब्जर्व करो, कहाँ पे वाइट हेयर हैं, कहाँ पे हाईलाइट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग आपने बस सिंपली स्ट्रोक्स लगाने हैं। तो इस ड्राइंग में जहाँ जहाँ भी मुझे लगेगा मुझे स्ट्रोक्स लगाने हैं, जहाँ जहाँ भी मुझे फर बनाने हैं, because जैसे कि आप देख सकते हैं डॉग है तो इसके जो फर हैं ऑब्वियसली वो वाइट वाइट तो होंगे ही, पूरे डार्क तो नहीं होंगे ना, because कोई हेयर कहाँ जाएगा, कोई हेयर किस डायरेक्शन में जाएगा, तो वो हम इस तरह काफ़ी अच्छे से ऑप्ट कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में हम वाइट वाइट हेयर्स ड्रॉ कर सकते हैं। मैं आपको पूरा रियल टाइम में तो नहीं दिखा सकता because इस तरह के वर्क में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है टॉम्बो Eraser से हाईलाइट्स करने में। बट अगर कोई सिंपल सा वर्क है, कोई हेयर है, पोर्ट्रेट में हेयर हैं या फिर बियर्ड वगैरह हैं, वहाँ पे इतना टाइम नहीं लगता। और ये तो वैसे भी ए वन साइज़ का है तो इस पर तो मुझे बहुत टाइम लगा था, इसीलिए मैं आपको मेन मेन पार्ट दिखा रहा हूँ। बस आपने भी सिंपली इसी तरह से Eraser का यूज़ करना है हाईलाइट्स करने के लिए। सो गाइस अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंस है, पहले में और अब में। जब मैंने Eraser से इसको हाईलाइट किया, जो फर एक एक अच्छे से ऑब्जर्व करके जो हाईलाइट्स की हैं, अब जो वर्क है वो काफ़ी उभर के आ रहा है। जो हाईलाइट्स वगैरह हैं वो देख सकते हैं आप, वाइट वाइट, पहले पूरा ब्लैक ब्लैक लग रहा था, जो कि यूजली नहीं होता है because highlights तो होते ही है ना हेयर में, फर में। तो इसीलिए tombow mono eraser काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस तरह की हाईलाइट्स करने के लिए। इस तरह की हाईलाइट्स हम और किसी Eraser से नहीं कर सकते हैं because काफ़ी फाइन फाइन लाइन्स हैं जो कि आपने देखा मैंने ऑप्ट की। एनिमल्स के फर्स हाईलाइट करने में तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, बट जैसे कि आप सबको पता है मैं पोर्ट्रेट में बहुत यूज़ करता हूँ। पोर्ट्रेट में जो हेयर होते हैं बेसिकली सबसे ज़्यादा तो मैं हेयर में ही यूज़ करता हूँ। हेयर में हाईलाइट्स करने के लिए, जैसे कि आपको अब दिख रहा होगा इसमें मैंने इंडेंटिंग का भी यूज़ किया था, उसके ऊपर से भी इरेजर का तो यूज़ करना ही पड़ेगा। तो हेयर के लिए, बियर्ड के लिए, मुस्टैचे के लिए जो भी हाईलाइट्स होते हैं ना छोटे छोटे, वो हम काफ़ी अच्छे से इससे कर सकते हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्यों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप बाई कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं, बिकॉज ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। इसके आपको रिफिल्स बाय करने पड़ेंगे और रिफिल्स कितना चलेंगे काफ़ी लोग पूछते हैं इसका एक रिफिल कितना चलेगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना ड्रॉ करते हो। जो मेरी फर्स्ट रिफिल है ना वो मेरी तीन चार महीने चली थी फर्स्ट रिफिल, बट अब तो मेरी एक रिफिल, हम्म, एक रिफिल एक हफ्ता चलती है ज़्यादा से ज़्यादा, एक हफ्ते। और अगर जैसे कि मैंने ये डॉग वाला बनाया, डॉग वाले में मेरी आधी रिफिल खत्म हो गई थी एक। तो वो वर्क पे डिपेंड करता है कि आप कितना वर्क बनाते हो। अगर आप बिगनर हैं, ज़्यादा ज़्यादा नहीं बनाते हैं, तो आपके आराम से तीन चार महीने एक रिफिल आराम से चल जाएगी। बट मैं तो डेली डेली बनाता हूँ, बहुत ज़्यादा बनाता हूँ, इसलिए मेरी जल्दी खत्म हो जाती है। सो हाँ guys, I hope you enjoyed this video. If you enjoyed this video hit the like button and channel पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। मेरी आप और वीडियोज़ भी चेक कर सकते हैं, मैंने और भी मटेरियल पे वीडियो बना रखी है तो आप चेक कर सकते हैं। मेरे प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको ड्राइंग मटेरियल से रिलेटेड, तो आप चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं गाइस जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए do practice, do improve, take care and thank you so much for watching.